नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Nothing Phone 2a। दोस्तों, अगर आपने इस फोन को परचेस किया है या अगर आप इसे परचेस करने वाले हो तो जैसे ही आप अपने फोन में सेटअप कंप्लीट करोगे उसके तुरंत बाद आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। इन सभी 20 सेटिंग्स को चेंज करना काफी जरूरी है आपके फोन के सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी और प्रोडक्टिविटी के लिए। तो अगर आप अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है ये सभी 20 सेटिंग्स। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। सबसे पहले अगर आप गौर करोगे तो यहाँ पे अप्लाई किया गया है नथिंग का Icon Pack. हालांकि अगर आप इन Icon Pack को चेंज करना चाहते हो, इस कलर को चेंज करना चाहते हो तो आपको अपने होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है। कस्टमाइजेशन पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा Icon Pack और यहाँ पे है डिफॉल्ट। आप हालांकि ऐड पे टैप करके कोई भी Icon Pack यहाँ से डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। हालांकि मैं अभी यहाँ पे सेट करूंगा डिफॉल्ट। डिफॉल्ट अप्लाई करने के बाद आपको बैक जाना है और यहाँ पे है कलर्स का ऑप्शन, टैप कीजिए। आपको जो Theme Color यहाँ पे सेट करना है यूआई में, आप उस कलर को चूज कर सकते हो। यहाँ पे है वॉलपेपर बेस्ड और यहाँ पे है बेसिक कलर। तो आप अगर चाहो तो जो कलर है उन्हें चेंज कर सकते हो इस तरीके से। तो अभी मैंने इसे सेट किया है तो आप देखोगे यूआई में कलर चेंज हो चुका है और जो Icon Pack है उसे भी मैंने चेंज कर दिया है। इस फोन में आपको मिलता है Three Fngers Screenshot का फीचर, मतलब कि आपको अपने थ्री फिंगर से करना है स्वाइप डाउन और आपके फोन में कैप्चर होगी Screenshot, आप देख सकते हो। अगर आपके फोन में ये फीचर वर्क नहीं कर रहा है तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिस्टम में, जेस्चर्स में और यहाँ पे होगा Screenshot जेस्चर। आपको इसे ओपन करके जो ऑप्शन है थ्री फिंगर स्वाइप, आपको इसे ऑन करना है। इसके अलावा आपने गौर किया होगा Screenshot कैप्चर करने पे ये साउंड भी प्ले होता है। अगर आपको साउंड को ऑफ करना है तो आपको जाना है बैक और यहाँ पे होगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, आपको उसे ओपन करना है और यहाँ पे नीचे होगा Screenshot साउंड का ऑप्शन, आपको इसे ऑफ करना है। अब यहाँ पे कोई भी साउंड प्ले नहीं होगा। अगर आपने अपने फोन में फेस अनलॉक को इनेबल किया होगा तो आपने गौर किया होगा जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करते हो तो आपका फोन अनलॉक तो हो जाता है, लॉक भी खुल जाता है, लेकिन आपको एंड में करना होता है स्वाइप अप, तभी आप अपने फोन को यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो आप अपने फोन में Direct Face Unlock को इनेबल कर सकते हो, आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा अपने फोन को अनलॉक करने के लिए। तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, डिवाइस अनलॉक में, फेस अनलॉक पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा स्किप स्वाइप टू अनलॉक, आपको इसे ऑन करना है। और अगर आप मास्क पहनते हो तो ऐसे में अगर आप चाहते हो मास्क पहनते हुए भी आपका फोन अनलॉक हो जाए तो आपको इस ऑप्शन को भी ऑन करना है। तो मास्क पहनने पे भी आपका फोन अनलॉक हो जाएगा अगर आप फेस अनलॉक का यूज करोगे तो। तो हमने अब Direct Face Unlock को इनेबल कर दिया, मतलब कि मैं अगर अपने फोन को अनलॉक करूंगा फेस के जरिए तो मेरा फोन हो जाएगा Direct Face Unlock. आप देख पा रहे हो बिना स्वाइप अप किए।
आप अपने फोन में बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए व्हाट्सएप के डिलीट किए गए मैसेज को काफी आसानी से रीड कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशंस में, नोटिफिकेशन हिस्ट्री को ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है। इसके बाद आप देखोगे व्हाट्सएप में इस कॉन्टैक्ट ने इन मैसेज को डिलीट किया है, लेकिन मुझे नहीं पता ये मैसेज क्या थे। तो अगर आपको भी ऐसे डिलीट किए गए मैसेज को रीड करना हुआ तो आपको जाना होगा सेम सेटिंग्स में, और यहाँ पे होगा नीचे लास्ट 24 आवर का ऑप्शन, ये रहा लास्ट 24 आवर, इसमें होगा व्हाट्सएप और उसके सामने होगा एरो का बटन, आपको उस पर टैप करना है और यहाँ पे शो करेंगे वो सभी मैसेज जो डिलीट किए गए थे। टाइम के साथ आप उन्हें अब यहाँ पे रीड कर पाओगे। आप जब भी किसी भी ऐप या वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए पासवर्ड को एंटर करते हो तो आपने गौर किया होगा पासवर्ड के लेटर कुछ मोमेंट के लिए शो करते हैं इस तरीके से। तो अगर बगल में कोई बैठा होगा तो जान पाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। लेकिन अगर आप चाहो तो इन लेटर्स को हाइड कर सकते हो हमेशा के लिए, ये लेटर आपको यहाँ पे इस तरीके से शो नहीं करेंगे। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, और यहाँ पे है प्राइवेसी, इसे ओपन कीजिए। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा ये ऑप्शन शो पासवर्ड, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप पासवर्ड को एंटर करोगे तो आपको पासवर्ड के लेटर शो नहीं करेंगे, अब आपको शो करेंगे केवल डॉट्स एंड डॉट्स, इस तरीके से आप देख सकते हो। जैसे कि आपको पता होगा इस फोन में आपको मिलता है ये गूगल का डायलर, तो इसके जरिए आप अपने फोन में कॉल्स को रिकॉर्ड तो कर पाओगे, लेकिन उसमें होती है एक Announcement जिसमें कहा जाता है कि आपके कॉल्स को रिकॉर्ड किया जा रहा है।
This call is now being recorded.
Sorry, this is an invalid input.
Call recording has now ended.
तो अगर आप चाहते हो कॉल रिकॉर्डिंग के दौरान कोई भी Announcement ना हो तो आप इस Announcement को ऑफ कर पाओगे।
Please try.
तो आपको जाना है गूगल डायलर में, इसे ओपन कीजिए, सेटिंग्स को ओपन कीजिए, फिर यहाँ पे होगा कॉल रिकॉर्डिंग, इसे ओपन कीजिए। फिर आपको नीचे मिलेगा ये option play audio tone instead of disclaimer, इसे आपको ऑन करना है, एग्री कीजिए। तो इसके बाद आपके फोन में कॉल रिकॉर्डिंग के दौरान कोई भी Announcement नहीं होगी। आपके फोन में प्ले होगा एक ऑडियो टोन, एक बीप साउंड प्ले होगा और उसके बाद आपके फोन में कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी।
For English, press 1. Hindi के लिए दो दबाएं, तीन दबा।
इस फोन में Power Menu को एक्सेस करने का तरीका थोड़ा अलग है। आपको पावर बटन और वॉल्यूम अप दोनों को एक साथ प्रेस करना होता है और आपको मिलता है ये Power Menu, जहां से आप अपने फोन को पावर ऑफ या फिर स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करके भी Power Menu को एक्सेस कर सकते हो, आपको दो बटन पे प्रेस नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिस्टम में, जेस्चर में, press and hold power button और आपको सेट करना है Power Menu पे। इसके बाद आप केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करके जो Power Menu है उससे एक्सेस कर पाओगे। अब आपको दो बटन पे प्रेस नहीं करना पड़ेगा। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जो डार्क मोड सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि अगर आप अपने फोन में डार्क मोड को ऑन करोगे फिर भी आपके फोन में जो ऐप्स होंगे डार्क मोड में शो नहीं करते, जैसे कि फ्लिपकार्ट या अमेज़न। आप देखोगे मेरे फोन में अब डार्क मोड है, लेकिन फिर भी दोनों ऐप में लाइट मोड ही शो कर रहा है। तो अगर आप चाहते हो जो ऐप्स डार्क मोड सपोर्ट नहीं करता वो भी ऐप्स डार्क मोड सपोर्ट करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो इस फोन में। तो आपको जाना होगा सेटिंग्स में, अबाउट फोन में, और यहाँ पे होगा ऊपर में नथिंग ओएस लिखा हुआ, उस पर टैप कीजिए। फिर यहाँ पे होगा बिल्ड नंबर, आपको इस पर लगातार सेवन टाइम्स टैप करना है, one two three four five six seven. अपने पिन को एंटर कीजिए। फिर आपको बैक जाना है सिस्टम में, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे आपको मिलेगा नया ऑप्शन, ये रहा डेवलपर ऑप्शंस, आपको इसे ओपन करना है। नीचे आइए और यहाँ पे होगा एक ऑप्शन ओवर राइट फोर्स डार्क, आपको उसे ऑन करना है। ये रहा ओवर राइट फोर्स डार्क, इसे ऑन कीजिए। तो इसके बाद जो भी ऐप्स आपने ओपन किए थे उन्हें आपको करना है रिस्टार्ट, जैसे कि अमेज़न, फ्लिपकार्ट। फिर से अगर आप उन्हें ओपन करोगे तो अब यहाँ पे आपको ये शो करेंगे डार्क मोड में, आप देख सकते हो इस तरीके से डार्क मोड यहाँ पे ऑन हो चुका है। सेम तरीके से अमेज़न ऐप में भी आपको शो करेगा डार्क मोड, आप देख सकते हो। जैसे कि आपको पता होगा इस फोन में आपको मिलता है ये Glyph Interface, तीन एलईडी लाइट यहाँ पे आपको मिल जाती है बैक में। तो अगर आप जाओगे सेटिंग्स में, यहाँ पे है Glyph Interface, आपको इसे ओपन करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मिलेगा आपको एक स्लाइडर और ये है ब्राइटनेस के लिए, ये जो एलईडी है आपको कितनी ब्राइट शो करनी है, तो यहाँ पे तीन स्केल आप अपने हिसाब से यहाँ पे इसे एडजस्ट कर पाओगे। इसके अलावा यहाँ पे है फ्लिप टू ग्लिफ, मतलब कि अगर आप इसे ऑन करोगे, जब भी आप अपने फोन को फ्लिप करोगे इस तरीके से, तो यहाँ पे होगी लाइट, आप देख पा रहे हो, और आपका फोन अब हो जाएगा साइलेंट मोड में एक्टिवेट। तो अब अगर कोई भी आपको कॉल आएगा या कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो आपके फोन में केवल एलईडी ब्लिंक होगी, मतलब कि कोई भी रिंगटोन नहीं बजेगी। और फिर से अगर आप अपने फोन को लिफ्ट करोगे तो आपके फोन में साइलेंट मोड ऑफ हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे है वॉल्यूम इंडिकेटर, तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो जिस तरीके से आप अपने वॉल्यूम को यहाँ पे अप डाउन करोगे आपको यहाँ पे मिलेगी लाइट, आप देख सकते हो इस तरीके से। तो जितने लेवल पे आपने वॉल्यूम को सेट किया है उस तरीके से यहाँ पे लाइट का लेवल भी शो करेगा। इसके अलावा यहाँ पे है ग्लिफ प्रोग्रेस, मतलब कि अगर आप अपने फोन में उबर, जोमेटो या कैलेंडर का यूज करते हो तो अगर आपने इसे ऑन कर दिया है, मतलब कि आप जो प्रोग्रेस है चेक कर पाओगे लाइट के जरिए। तो आपने जो भी ऑर्डर किया है आपके एड्रेस के कितने करीब है, कितने पास है, आप यहाँ पे चेक कर पाओगे लाइट के जरिए। यहाँ पे आपको शो करेगा डिलीवरी प्रोग्रेस। हालांकि अगर आपको Glyph Interface को यूज नहीं करना है तो आप इसे वन टैप में ऑन ऑफ कर पाओगे। आपको यहाँ पे मिलता है क्विक टॉगल ग्लिफ का, आप यहाँ से वन टैप में इसे ऑफ कर सकते हो। अगर आपको इसे यूज करना है तो इसे ऑन रखिए। अब जब भी अपने फोन में कोई भी वॉलपेपर सेट करोगे तो आपको मिलेगा एटमॉस्फेयर का ऑप्शन। अगर आप इसे ऑन करोगे तो आप अपने फोन में जो वॉलपेपर है उसे एनिमेशन इफेक्ट प्रोवाइड कर सकते हो। जैसे कि आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, कस्टमाइज पे टैप कीजिए, किसी भी वॉलपेपर को कीजिए सिलेक्ट, टिक पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा एटमॉस्फेयर का ऑप्शन, आपको इसे ऑन करना है। फिर आपको करना है डन। तो इसके बाद अगर आप अपने फोन को लॉक करते हो मान लीजिए, और ऐसे में अगर आप इसे अनलॉक करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा ये वॉलपेपर। लेकिन जैसे आप इसे अनलॉक करोगे तो आपको मिलेगा होम पेज पे ये शानदार सा एनिमेशन इस तरीके से।
इस फोन में किसी भी ऐप को पॉपअप व्यू में ओपन करने के लिए आपको सबसे पहले उसे ओपन करना होगा। फिर आपको इस तरीके से रिसेंट ऐप में जाकर यहाँ पे आइकन पे टैप करना होगा और यहाँ पे होगा पॉपअप व्यू, इस पे टैप कीजिए। इस तरीके से आप इसे ओपन कर पाओगे पॉपअप व्यू में, आप देख सकते हो। और इसे स्मॉल विंडो में भी कन्वर्ट कर पाओगे। इसे जहाँ पे चाहे वहां पे आप इसे ट्रैक कर पाओगे। इसके अलावा अगर आपको दो ऐप्स को एक साथ ओपन करना है स्प्लिट विंडो में तो आप ऐसा भी कर पाओगे। आपको उन्हें ओपन करना है इस तरीके से। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा ये ऑप्शन स्प्लिट विंडो का, इस पे टैप कीजिए। नीचे आप किसी भी ऐप को ओपन कर सकते हो। तो मैंने ओपन किया है इस ऐप को। आप इनकी साइज भी चेंज कर सकते हो और अगर आप इस पे डबल टैप करोगे इस लाइन पे तो आप इन्हें स्वैप कर पाओगे, ऊपर नीचे कर पाओगे। व्हाट्सएप ऊपर चला जाएगा और प्ले स्टोर नीचे आएगा, आप देख सकते हो इस तरीके से। और अगर आप चाहो तो एक साथ तीन ऐप्स को ओपन कर सकते हो, तीन ऐप्स में एक साथ काम कर सकते हो। तो ये हो चुके हैं दो ऐप्स। अब मुझे ओपन करना है मान लीजिए सेटिंग्स को पॉपअप में, तो मैं इसे ओपन करूंगा इस तरीके से पॉपअप में। और मैंने जो ऐप ओपन किए थे दो ऐप्स एक साथ, ये यहाँ पे शो होंगे, आप देख सकते हो। प्ले स्टोर, व्हाट्सएप और सेटिंग्स, तीनों ऐप्स को मैं एक साथ यूज कर पाऊंगा। अब अगर आप स्मॉल विंडो पे लॉन्ग टैप करोगे तो आपको यहाँ पे मिलते हैं दो आइकन। पहला है म्यूट करने के लिए, तो अगर आप इसे म्यूट करोगे तो इस ऐप से कोई भी साउंड प्ले नहीं होगा। और जो दूसरा आइकन है वो है साइज को इंक्रीज करने के लिए। इस तरीके से आप इसकी साइज को इंक्रीज कर सकते हो या फिर डिक्रीज कर सकते हो। इसे रिमूव करने के लिए आपको ड्रैग करना है यहाँ पे रिमूव में। इस फोन में आपको मिलता है Always On Display का फीचर, मतलब कि जब भी आप अपने फोन में डिस्प्ले को ऑफ करोगे आपको मिलेगा इस तरीके से एओडी स्टाइल, आप देख सकते हो। तो जब भी आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ होगा ये हमेशा के लिए इस तरीके से शो करेगा। तो यहाँ पे है time, day, date, weather, notification icon और यहाँ पे Battery %। तो अगर आपको भी इसे इनेबल करना है तो आपको जाना है सेटिंग्स में, लॉक स्क्रीन में, और यहाँ पे सबसे नीचे है ऑलवेज शो, आपको इसे ओपन करना है और इसे ऑन कीजिए। शेड्यूल को ऑफ कीजिए ताकि ये जो फीचर है हमेशा के लिए वर्क करे। इस फोन में आपको मिलता है इनबिल्ट ऐप लॉक का फीचर, मतलब कि आपको किसी भी थर्ड पार्टी ऐप लॉक को डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। तो ऐप लॉक को इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, ऐप्स में, और यहाँ पे होगा ऐप लॉकर, आपको इसे ओपन करना है। अपने पिन को एंटर कीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पे लॉक ऐप when इस पे टैप करना है और यहाँ पे सेट करना है स्क्रीन is locked और ऐप एग्जिट्स, इस पे टैप कीजिए। और जिन किसी ऐप्स को आपको ऐप लॉक में ऐड करना है आपको उस ऐप को इस तरीके से टिक करना है ऐप लॉक में ऐड करने के लिए। तो जो भी ऐप्स आप टिक करोगे, ऐड करोगे ऐप लॉक में, यहाँ पे शो करेंगे इस तरीके से। अब इसे यूज कैसे करना है, तो जब भी आप किसी भी ऐप को ओपन करोगे जिसमें आपने ऐप लॉक को इनेबल किया है, अगर आप उसे ओपन करोगे तो आपको मिलेगा इस तरीके से ये ऐप लॉक का इंटरफेस, आप देख सकते हो। यहाँ पे आपके दो फीचर काम करेंगे, एक तो आपका पिन या फिर आपका फिंगरप्रिंट। तो आप अपने पिन या फिंगरप्रिंट का यूज कर पाओगे ऐप लॉक को अनलॉक करने के लिए। और इसमें अच्छी बात है कि आप जितनी बार उस ऐप को ओपन करोगे हर बार जो ऐप लॉक होगा काम करेगा। आप देख सकते हो फिर से ऐप लॉक काम करेगा।
इस फोन में आपको मिलता है ड्यूल ऐप का फीचर, मतलब कि आप एक ही ऐप को दो अलग अलग अकाउंट के साथ यूज कर पाओगे। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, ऐप्स में, और यहाँ पे होगा Cloned Apps, इसे ओपन कीजिए। यहाँ पे आपको शो करेंगे केवल सोशल ऐप्स, लेकिन अगर आपको सभी ऐप्स को देखना है तो आपको जाना है सी अदर ऐप्स में, सभी ऐप्स आपको यहाँ पे शो करेंगे। तो अब आपको जिन किसी ऐप्स को ड्यूल ऐप में इनेबल करना है आपको उसे ऑन करना है इस तरीके से। तो जिस किसी ऐप को आपने ड्यूल ऐप में ऐड किया है आपको शो करेंगे इस तरीके से, उसका आइकन आपको शो करेगा, आप उन्हें इस तरीके से ओपन करके यूज कर सकते हो। मान लीजिए आपका फोन लॉक है और आपको अपने फोन को बिना अनलॉक किए जल्दी से कैमरा Torch को लॉन्च करना हुआ तो कैसे करोगे? तो आपको इनेबल करने होंगे दो शॉर्टकट्स। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे लोकेशन पे ऐड किया गया है डिवाइस कंट्रोल का एक शॉर्टकट। हालांकि मुझे यहाँ पे ऐड करना है कैमरा और Torch का शॉर्टकट, तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, कस्टमाइज पे टैप कीजिए, फिर यहाँ पे स्वाइप कीजिए और यहाँ पे है शॉर्टकट्स, टैप कीजिए। तो यहाँ पे है लेफ्ट और राइट, यहाँ पे आपको मिलेंगे ऑप्शन लेफ्ट और राइट, टैप कीजिए। मैं लेफ्ट में सेट करूंगा Torch, बैक जाइए और राइट में सेट करूंगा कैमरा। तो जैसे आप अपने फोन को लॉक करोगे आपको यहाँ पे मिलेंगे दो नए शॉर्टकट्स Torch और कैमरे के लिए। तो इन्हें लॉन्च करने के लिए आपको उस आइकन पे लॉन्ग टैप करना है, Torch ऑन हो जाएगा, आप देख सकते हो। कैमरा को ओपन करना है तो लॉन्ग टैप कीजिए, इस तरीके से आप कैमरा को भी ओपन कर पाओगे। और आपने गौर किया होगा फिंगरप्रिंट सेंसर के नीचे मैंने अपने नेम को यहाँ पे ऐड किया है। हालांकि आप अपना कोई भी नेम या फिर जो इमोजी है उसे यहाँ पे ऐड कर पाओगे। तो उसके लिए आपको अपने होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, कस्टमाइज पे टैप कीजिए, मोर पे टैप कीजिए, ऐड टेक्स्ट पे टैप कीजिए, आप अपना कोई भी टेक्स्ट या जो इमोजी है उसे ऐड कर पाओगे। फिर आपको करना है सेव, तो जो भी आपने ऐड किया है आपको अब यहाँ पे शो करेगा इस तरीके से, नीचे आप देख सकते हो। अगर आपको अपने फोन में बर्स्ट शॉट को कैप्चर करना है, मतलब कि कंटिन्यूस शॉट को कैप्चर करना है अपने कैमरा ऐप से, तो आप ऐसा भी कर पाओगे। लेकिन यहाँ पे बाय डिफॉल्ट उसे ऑफ रखा गया है, मतलब कि अगर मैं शटर पे लॉन्ग टैप करूंगा तो वीडियो स्टार्ट हो जाएगा, आप देख सकते हो। लेकिन मैं चाहता हूँ यहाँ पे बर्स्ट फोटो कैप्चर हो, तो आपको जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे है प्रेस एंड होल्ड शटर, इस पर टैप कीजिए और आपको सेट करना है बर्स्ट शॉट पे। इसके बाद आप जब भी शटर पे लॉन्ग टैप करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेंगे ट्वेंटी कंटिन्यूस शॉट, इस तरीके से आप देख सकते हो। और आपके जो सारे फोटोज है यहाँ पे शो करेंगे इस तरीके से। ये रहे आपके ट्वेंटी फोटोज। इस फोन में आप अपने स्टेटस बार पे बैटरी लेवल, Internet Speed और जो Vibrate Icon है उससे प्लेस कर पाओगे। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, डिस्प्ले में और यहाँ पे है स्टेटस बार। आपको अब यहाँ पे तीनों ऑप्शंस को ऑन करना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो बैटरी लेवल शो करेगा परसेंट में और यहाँ पे है नेटवर्क स्पीड। और जब भी आप अपने फोन को वाइब्रेट पे इनेबल करोगे तो वाइब्रेट का आइकन भी आपको ऊपर में अप शो करेगा।
अगर आप अपने फोन में गेमिंग करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि आपका जो गेम है कितने एफपीएस पे रन कर रहा है। तो आप इस फोन में रियल टाइम एफपीएस मीटर को इनेबल कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिस्टम में, गेम मोड में, गेम डैशबोर्ड में, और यहाँ पे होगा गेम डैशबोर्ड फ्लोटिंग आइकन, आपको इन दोनों को ऑन करना है। इसके बाद अगर आप किसी भी गेम को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक फ्लोटिंग आइकन, आप देख पा रहे हो राइट साइड में, आपको इस पर टैप करना है। फिर से टैप कीजिए, फिर यहाँ पे आपको मिलेगा एफपीएस का ऑप्शन, टैप कीजिए तो आप देखोगे अब यहाँ पे आपको मिलेगा रियल टाइम एफपीएस। तो गेम कितने एफपीएस पे रन कर रहा है आप यहाँ पे चेक कर पाओगे रियल टाइम में। हालांकि आप इस आइकन को जहां पे चाहे वहां पे प्लेस कर सकते हो, इस तरीके से आप देख सकते हो। जैसे कि आपको पता होगा अगर आप कोई भी कंटेंट कॉपी करते हो तो सेव होता है Clipboard में। तो मान लीजिए मैंने इस कंटेंट को कॉपी किया, ठीक है, अब ये सेव होगा Clipboard में, लेकिन ये सेव होगा नहीं क्योंकि इस फोन में Clipboard को ऑफ किया गया है। तो अगर आप चाहते हो Clipboard को ऑन करना तो आपको सबसे पहले कीबोर्ड को ओपन करना है, मेनू के आइकन पे टैप करना है और यहाँ पे Clipboard उस पर टैप कीजिए और आपको इस Clipboard के ऑप्शन को, टॉगल को ऑन करना है। इसके बाद आप कोई भी कंटेंट अपने फोन में कॉपी करोगे तो सेव होगा Clipboard में। तो मैंने इसे सेव कर दिया है, मतलब कि कॉपी कर दिया है। तो आप देखोगे जो भी मैंने कॉपी किया है वो अब आपको शो करेगा Clipboard में, यहाँ पे आप देख सकते हो। और आप वन टैप में उसे कहीं पे भी पेस्ट कर पाओगे आसानी से, देख सकते हो आप इस तरीके से। अब बात करते हैं कंट्रोल पैनल की। तो अगर आप गौर करोगे तो यहाँ पे आपको मिलता है केवल डेटा का टॉगल, वाईफाई का टॉगल यहाँ पे मिसिंग है, लेकिन यहाँ पे मिल जाएगा आपको वाईफाई का भी टॉगल। आपको डेटा के टॉगल पे करना है स्वाइप, इस तरीके से यहाँ पे वाईफाई और डेटा के टॉगल को कंबाइन किया गया है। फिर यहाँ पे Torch का टॉगल, तो अगर आप इस पे सिंगल टैप करोगे तो लॉन्च होगा नॉर्मल Torch, ये रहा। लेकिन अगर आप इस पे लॉन्ग टैप करोगे तो लॉन्च होगा ग्लिफ Torch. इस तरीके से आप देख सकते हो तीनों एलईडी यहाँ पे शो कर रही है। इसके अलावा यहाँ पे एनएफसी के टॉगल को बाय डिफॉल्ट ऑन रखा गया है, उसे आपको ऑफ करना है। जब आप उसका यूज करोगे तभी आपको उसे ऑन करना है। और यहाँ पे कई सारे जो टॉगल से मिसिंग है तो आपको ऐड करने के लिए पेंसिल के आइकन पे टैप करना है, आपको नीचे आना है और यहाँ पे है कई सारे टॉगल्स जिन्हें आप ऐड कर पाओगे। तो जो भी आप यूज करने वाले हो आपको उन्हें ऐड करना है कंट्रोल पैनल में। सेव करने के लिए बैक जाइए। इसके अलावा आपको यहाँ पे भी मिलता है Power Menu, तो आप यहाँ से भी Power Menu को एक्सेस कर पाओगे अपने फोन को रिस्टार्ट पावर ऑफ करने के लिए। दोस्तों तो ये थी वो 20 सेटिंग्स जिन्हें आपको चेंज करना था आपके Nothing Phone 2a में। इसके बाद आप काफी अच्छे से अपने फोन को यूज कर पाओगे। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स ऐप पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।